Good morning student. आज हम Puccinia में पाए जाने वाले सेकंड स्पोर Teleutospore के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हमने यूरिडोस्पोर स्टेज की बात की थी। अपन जानते हैं कि Puccinia एक मैक्रोसाइक्लिक रस्ट फंजाई है जिसके अंदर पांच तरह के स्पोर पाए जाते हैं: यूरिडोस्पोर्स, Teleutospore, बेसिडियोस्पोर, पिक्निडोस्पोर और एशियोस्पोर। यूरिडोस्पोर स्टेज हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो लेक्चर में। आज हम जो है Teleutospore की बात करते हैं। Teleutospore जो है यूरिडोस्पोर के बाद की स्टेज है और जब एनवायरनमेंट जो है टेम्परेचर हाई होता है, गर्म वातावरण होता है, तो उस वक्त जो है माइसीलियम जो है यूरिडोस्पोर के स्थान पर जो है Teleutospore बनना प्रारंभ कर देते हैं। और अगर हम शुरुआती स्टेज देखें जहां यूरिडोस्पोर बनते हैं, उस वक्त क्या होता है, जब मौसम बदलाव होता है तो यूरिडोस्पोर और Teleutospore दोनों ही जो है हमें एक साथ नज़र आते हैं कि उस जो है इन्फेक्शन में जो है उस संक्रमण में होस्ट के अंदर जो संक्रमण हमें नज़र आता है उसमें यूरिडोस्पोर और Teleutospore एक साथ नज़र आ सकते हैं। लेकिन धीरे धीरे जैसे वातावरण में चेंजेस आते हैं और जो है मौसम जो है गर्म होता है, वातावरण गर्म होता है, तो उसमें धीरे धीरे यूरिडोस्पोर्स कम होते जाते हैं और Teleutospore की संख्या बढ़ती जाती है और अंत में जो है केवल Teleutospore ही नज़र आते हैं। और इस तरह से जो है Teleutospore बहुत सारे ग्रुप में बन जाते हैं और ये Teleutospore जो है टेलिटोसोराई कहलाते हैं। तो हम इस एक डायग्राम देखते हैं, उसके बाद जो है इसको डिस्कस करते हैं।
ये डायग्राम है कुछ। अपन बात करें Teleutospore की कि यूरिडोस्पोर स्टेज के बाद में Teleutospore stage शुरू होती है और जैसे ही एनवायरनमेंट में जब टेम्परेचर राइज होता है तो उस वक्त यूरिडोस्पोर की जगह पर Teleutospore बनना शुरू हो जाते हैं। शुरुआत में जो है प्रारंभिक अवस्था में तो दोनों साथ दिखाई दे सकते हैं, जैसे इस अवस्था में जो है ये टेलिटो है और यूरिडो दोनों ही जो है एक साथ हमें नज़र आते हैं, लेकिन धीरे धीरे जैसे और टेम्परेचर राइज होता है और बाद में केवल जो है Teleutospore नज़र आते हैं, यूरिडोस्पोर स्टेज जो है ख़त्म हो जाती है और इस तरह से जो है Teleutospore पूरे पूरे सब एपिडर्मल रीजन में, ये माइसीलियम है, डाइकैरियोटिक माइसीलियम है और ये माइसीलियम जो है सब एपिडर्मल रीजन में जा कर के और जो है एक टीलिया सेल जो स्टेज होती है वो टीलिया, वो टीलिया आगे चल करके और टीलियो स्पोर बनाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो टेलियो, Teleutospore का निर्माण करने वाले जो माइसीलियम की सेल जो है वो टीलिया कहलाती है। क्या कहलाती है? टीलिया। तो इस टीलिया द्वारा बहुत सारे Teleutospore बन गए और ये Teleutospore ग्रुप में है, इसलिए इसको जो है टेलिटोसोराई, तो ग्रुप में जो स्पोर है उसको हम टेलिटोसोराई कहते हैं। और इस तरह से बहुत सारे टेलिटोसोराई बन जाते हैं और ये जो लीफ में जो है पैरेलल फॉर्म में लॉन्ग पेस्ट्यूल्स के रूप में दिखाई देते हैं, इस तरह से कि जैसे ये लीफ है और इस लीफ में जो है ये लीफ है वीट की और इस तरह से जो इसमें ये लॉन्ग पस्ट्यूल्स की तरह जो है पैचेज के रूप में हमें इस तरह से हमें ये नज़र आती है पस्ट्यूल्स के रूप में। तो इस तरह से ये बहुत सारे Teleutospore इसके अंदर बन जाते हैं और जैसे जैसे ये ग्रुप बनते हैं Teleutospore की संख्या बढ़ती है, ये इसकी वॉल जो है होस्ट की वॉल रप्चर हो जाती है, ये वॉल रप्चर हो चुकी है और यहाँ से जो है ये, अ, Teleutospore जो है ये बाहर की ओर रिलीज हो जाते हैं। अब जो है अगर हम Teleutospore को देखें तो Teleutospore हमें इस तरह से नज़र आते हैं कि Teleutospore जो है स्टॉक्ड स्ट्रक्चर है, संवृत संरचना है और ये जो है कैसी है, कॉनिकल शेप्ड स्ट्रक्चर है।
द्विकोशी की अवस्था है। यूरिडोस्पोर तो सिंगल सेल स्ट्रक्चर थी, ये डबल सेल स्ट्रक्चर है, द्विकोशी की अवस्था है। और ये जो है इसमें जो है एक ये पूरी बॉडी होगी, ये पूरी, और ये जो है स्टॉक हो गया, और इसकी जो है कॉन्सेप्ट स्ट्रक्चर होती है। और इसमें जो दोनों सेल जहाँ मिलती है वहाँ पर एक कंस्ट्रक्टेड पार्ट होता है, एक जो है इस तरह से संकुचित भाग दिखाई देता है हमें। और Teleutospore के हर कोशिका में एक जर्म पोर होता है। तो इसका इसका मतलब ये हुआ कि Teleutospore के अंदर दो जर्म पोर होते हैं। एक से जो है जो अपर सेल होती है उसमें जो है टिप पार्ट पर होता है, जैसे यहाँ पर हमें नज़र आएगा, यहाँ पर नज़र आएगा। और जो बेसल सेल है, जो लोअर सेल है, उसमें जो है सेप्टा के ठीक नज़दीक यहाँ पर नज़र आएगा। तो जैसे अगर ये जर्मिनेट होता है उससे पहले चूँकि दोनों न्यूक्लियाई फ्यूज हो जाएंगे और ये जो है सिन कैरियन स्थिति जो हमारे सामने ये बन रही है, इस तरह की स्टेज आ गई, ये सिन कैरियन स्टेज। और अगर ये जर्मिनेट होता है तो एक जर्म ट्यूब जो है हमें जो है इस तरह से निकली दिखाई देगी और सेकंड सेल से जो है इसके सेप्टा के ठीक पास से जो हमें जर्म ट्यूब यहाँ से नज़र आएगी। तो इस तरह से इसके अंदर दो जर्म पोर होते हैं। इससे पहले जो हमने यूरिडोस्पोर पढ़ा था तब हमने ये बात की थी कि इसके उसके अंदर जो है चार जर्म पोर होते हैं यूरिडोस्पोर के अंदर, लेकिन Teleutospore में दो जर्म पोर होते हैं। तो इस तरह से जो है ये Teleutospore. अब हम बात करें कि Teleutospore की जो ये वॉल है, एक्साइन है, काफ़ी थिक वॉल्ड स्ट्रक्चर है, ये हमें नज़र आ रही है इसमें डायग्राम में, काफ़ी थिक वॉल होती है। और इस थिक वॉल स्ट्रक्चर की वजह से, एक्साइन की वजह से Teleutospore जो है काफ़ी समय तक रेस्टिंग स्टेज में रहते हैं। और जब ये रेस्टिंग स्टेज रहते हैं उस वक्त तक गेहूं की फसल जो है कट चुकी होती है और ये या तो उसमें जो है जो गेहूं का भूसा होता है उसमें चिपके रहते हैं या फिर वहाँ से हवा से में जो है उड़ जाते हैं या सॉइल में नज़र आते हैं। तो इस तरह से जो इसमें वापस अपने जो है प्राइमरी होस्ट पर अटैक करने की कैपेसिटी नहीं होती है और ये रेस्टिंग स्टेज में तब तक पड़े रहते हैं जब तक कि टेम्परेचर कम नहीं हो जाता है या फिर ह्यूमिडिटी बढ़ नहीं जाती है। तो इस तरह से वायुमंडलीय आर्द्रता या एनवायरनमेंट ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर जो है जैसे ही बढ़ेंगे, टेम्परेचर जैसे कम होगा उस वक्त जो है इनका जर्मिनेशन होगा। और इस जर्मिनेशन के लिए किसी भी होस्ट की आवश्यकता नहीं होती है। हम जो है Puccinia को के Teleutospore को जर्मिनेशन के लिए किसी होस्ट की आवश्यकता नहीं होती है, ये सॉइल में ही जर्मिनेट हो जाते हैं और जर्मिनेट होकर के और आगे चल कर के ये जो है बेसिडियोस्पोर स्टेज का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से Teleutospore एक तरह से फ्री लिविंग स्टेज अपन जानते हैं। Puccinia में जब हम बात की थी यूरिडिनल्स ऑर्डर के अंदर पक्सीनेसी की बात की थी, तब हम कहा था कि टेलिटोस्पोर्स के अंदर फ्री लिविंग होता है और सॉइल में जर्मिनेट होता है। तो ये हमारा जो है Teleutospore stage कंप्लीट हुई।